हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? कहानी का इंतज़ार है तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत बढ़िया कहानी। इस कहानी का नाम है एकता में ताकत। एक बार शरीर के सारे अंगों की एक सभा हुई। उस सभा में वे सब नारे लगाने लगे, नहीं चलेगी नहीं चलेगी, पेटू राम की गुलामी नहीं चलेगी। हम तो सारे दिन काम करें और पेटू राम जी आराम करें, और उस पर भी इतने नखरे, ये लाओ वो लाओ। हम्म, ये सारी बात सुनकर सबसे पहले हाथ बोले, हम हाथ हैं भाई हाथ, सारे दिन काम करे और वो पेटू राम जी आराम करे। ये बात सुनकर पैर से रहा नहीं गया और वह भागा भागा आया और बोले, बोलने लगा, वाह भाई वाह, ये भी खूब रही। हम तुम्हें एक जगह से दूसरी जगह लेके जाए, सारा काम हम करें। हम पैर हैं भाई पैर, हम हाथ नहीं, समझे? यह सुनकर मटकती हुई आंखें बोली, अरे भैया, आप अपने मुंह मियाँ मिट्ठू कैसे बन रहे हैं? अगर हम तुम्हें सही रास्ता ना दिखाएं तो तुम कहीं ठोकर खाकर नीचे गिरे हुए मिलो और तुम हमें ही छोड़ आए हो। ये सब सुनकर दिमाग दौड़ा दौड़ा आगे आया और कहने लगा, ये लो भाई, ये सब मुझे कैसे भूल गए? मैं ही तो हूँ असली चीज़, यानी कि दिमाग। मेरे अंदर ही तो सारा दिमाग है। मैं ही तो सारे काम सोच समझकर सही समय पर इन्हें सही सलाह देता हूँ और ये मुझे ही पीछे छोड़ के आ गए। ये सारी बात सुनकर हमारा दिल भी पीछे कैसे रहता। वह बोला, लो जी, ये मुझे कैसे भूल गए? इन्हें ये नहीं पता कि अगर मैं धड़कना बंद कर दूं तो पल भर में सारे ढेर हो जाएंगे। हम्म, फिर सभी ने एक स्वर में आवाज़ उठाई, अरे हम तो यहाँ पर पेटू राम के खिलाफ नारेबाजी करने आए थे और हम आपस में ही लड़ने लगे। हम्म, पर सवाल ये उठता है कि पेटू राम तक सवा-, समाचार पहुंचाएगा कौन? ये सब सुनकर तभी कान बोले, अरे ये कौन सा मुश्किल काम है, मैं अभी जाकर जीभ से बोलता हूँ, उसका तो काम ही यही है, इधर की उधर लगाना और उधर की इधर लगाना। तभी कान भागते भागते जीभ के पास गए और जीभ से कहा कि जाइए समाचार जाकर पेटू राम को दे दो। पेटू राम जीभ ने जाकर समाचार पेटू राम को दे दिया और जीभ ने कहा, पेटू राम जी संभल जाओ, आपके खिलाफ बगावत हो गई है। बाहर सब नारेबाजी कर रहे हैं कि पेटू राम तो कुछ काम ही नहीं करते, सारा काम हमें ही करते हैं, करना पड़ता है, और ऊपर से ये बोलते हैं ये लाओ वो लाओ। ये सब सुनकर पेटू राम को बहुत गुस्सा आया। अच्छा, ऐसा? ठीक है, उन्हें क्या पता कि मैं कितना काम करता हूँ। वो जब सब सो जाते हैं उसके बाद भी मैं काम में लगा रहता हूँ। ठीक है, कह दो उनसे कि अब से मैं कुछ काम नहीं करूँगा, मैं भी आराम करूँगा। शाम हो गई और आठ बज गए। तब पेटू राम ने आवाज़ लगाई, क्या बात है भैया, आज खाना नहीं बनेगा क्या? भूख के मारे जान निकल रही है। ये बात सुनकर सबने एक साथ बोला, ओ, आज हमारी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, हम तो खाना नहीं बना सकेंगे, हो सके तो तुम अपना खाना खुद ही बना लो, अगर बन जाए तो हमें भी खिला देना। ये बात सुनकर पेटू राम को बहुत गुस्सा आया और उसने कहा, ठीक है, अगर तुम बीमार हो तो जाकर आराम करो, मैं भी आराम करता हूँ, फिर देखते हैं कैसे काम होता है। पेटू राम के जाते ही सब बहुत खुश हुए और कहने लगे, अब आएगा मज़ा। जब पेटू राम को सही समय पर खाना नहीं मिलेगा तो वह काम कैसे करेगा? तो सब बहुत खुश हुए कि आज हमने बहुत अच्छा काम किया। लेकिन बच्चों, कुछ ही समय बाद खाना ना मिलने के कारण सबकी तबीयत बिगड़ने लगी। कोई इधर उल्टी करने लगा, कोई इधर चक्कर खाकर गिरने लगा और फिर सभी को अपनी गलती का एहसास हुआ और सब मिलजुल कर फिर पेटू राम के पास गए और कहने लगे, पेटू भाई, पेटू भाई, हमें माफ़ कर दो, हमने बहुत बड़ी गलती की, अब हम आपकी बात हमेशा मानेंगे। तभी पेटू राम ने सबको सलाह दी, देखो हमारा शरीर एक मशीन की तरह है और ये मशीन कैसे चलती है? ताकत से। और ताकत कहाँ से आती है? संगठन से, एकता से। अगर हम सब मिलजुल कर काम करेंगे तो हमें ताकत मिलेगी और हम अपना काम बेहतर कर सकेंगे। तो बच्चों, ये थी आज की कहानी हमारी, कैसी लगी? अगर हम सब मिलजुल कर काम करें तो कोई भी काम मुश्किल नहीं होता, क्योंकि इस दुनिया में कोई भी सर्वश्रेष्ठ नहीं होता, सबके अपनी अहमियत होती है। इसलिए बच्चों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और अगली बार एक बार फिर नई कहानी के साथ उपस्थित होंगी। तब तक स्वस्थ रहो, खुश रहो।